Hello friends, welcome back to my channel. जैसे ना अभी अभी मैंने स्मोकी आई मेकअप किया था तो मुझे ना काफ़ी अच्छा लगा, तो मैं खुद से थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं बोल सकती, थोड़ा सा मोटिवेट हुई। और मैंने सोचा कि मैं ना जैसे सोच रही थी मैं अपनी ड्रेस के साथ मैच करता कुछ आई मेकअप करूँ, तो मुझे लगा मैं कर पाऊँगी, तो चलो क्यों ना ट्राई से ही ना। तो मैंने जो पहले वाला मेकअप था वो उतार दिया और बस थोड़ा सा कंसीलर लगा लिया। तो बस इसी के बाद वही, इसके बिना तो मैं अधूरी हूँ बिल्कुल ही। एक दिन आपको दिखाऊंगी इसके बिना मैं क्या करती हूँ, कैसे लगाती हूँ लाइनर, तो बहुत ही बुरा लगाती हूँ मतलब कहने का। तो यहाँ पर ना मैं थोड़ा अच्छे से उसे ब्लेंड कर रही थी ताकि जो कोई क्रीज़ वगैरह ना रह जाए, थोड़ा थिक थिक हो जाता ना कभी कभी, तो इसीलिए बस। तो इसके बाद ना ये मेरे पैलेट में लिपस्टिक का शेड था जो मैं ले रही हूँ, तो मेरे पास क्योंकि ऐसा कलर नहीं था तो मैंने वही ले लिया। और इसके बाद भी मुझे लग रहा था कि वो प्रॉपर कलर सा नहीं लग रहा था, तो मैंने इसके बाद ना इस पर थोड़ा पर्पल कलर भी ट्राई किया। तो बस ऐसे ही कभी एक कभी दूसरी आंख पे लगा रही थी। एक ना टेप का सच में बता रही हूँ कि बहुत बहुत यूज़फुल है टेप, मेरा कहने का मतलब, क्योंकि ना इसके साथ क्या होता है कि वो ना जो भी हम लगाते हैं आई शेडो भी इधर उधर नहीं जाता। तो ये मैं ना थोड़ा पर्पल लेके उसे कर रही थी, तो इधर उधर और आँख के ना सामने नोज़ के नियर भी मैं वही लगाना चाहती थी, पर वो मुझसे अच्छे से नहीं हो पा रहा था। और इसके बाद मैंने लगाया था सिल्वर कलर, जो आंख बच जाती है ना वहाँ पे मैंने सिल्वर कलर लगा दिया था। जैसे वो क्रीज बोलते हैं ना, वो मुझसे नहीं हो पा रही, तो मैंने ट्राई की कि मैं बनाऊँ वो, तो मैंने थोड़ा कंसीलर लेके ना तो ऐसे करके बस थोड़ी थोड़ी सी बना दी। और उसके बाद मुझे ब्लेंड नहीं पता था ऊपर की तरफ करूं, फिर लगा कि नहीं नीचे की तरफ तो आई शेडो लगाए तो मैं ऊपर की तरफ ही कर देती हूँ, तो वो किया। बट फिर भी ना वो क्रीज़ बनाते बनाते मेरा थोड़ा ना आई शेडो नीचे से हो गया था मतलब। तो फिर कभी इधर कभी उधर ऐसे लगा रही थी। तो ना मैं अपने ही मेकअप का अगर ऑनेस्ट व्यू करूँ ना, तो ये कलर जो मैं लगा रही हूँ ना ये काफ़ी डार्क था। और कभी-कभी होता ना कैमरे के सामने जो कलर आते वो वैसे नहीं होते, पर ऑनेस्टली मैं इस चैनल पे अपना ऑनेस्ट व्यू देती जाऊंगी अपने ही मेकअप का कि वो कैसे लग रहा है। और ये आईलाइनर मैंने बहुत मोटा लगाया था, बहुत बहुत। अगर ना आप रियल लाइफ में वैसा लगाओगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, पर कैमरे में वो अच्छा लग रहा था। और बस टेप की तो बात ही क्या है कि इसके बाद तो जाएगा ही नहीं, तो बस इसी कॉन्फिडेंस से मैं लगा देती हूँ जल्दी से।
तो बस मैं वही लगा रही थी। यहाँ पे एक ना लाइन सी ऐसे से बनाती है ना, मैं वो ट्राई कर रही थी और फिर दिमाग में आया कि कुछ ख़राब ना कर दूँ मैं। तो कभी-कभी मेकअप इधर-उधर लगता है ना कि झड़ जाता ऊपर ऊपर भी कपड़ों के, तो मैं उसे कभी क्लीन करती, कभी नोज़ को साफ़ कर रही थी ऐसे। तो दूसरी आंख पे लगा रही हूँ अभी। बस एक तरफ तो मुझे काफ़ी लग रहा था कि मोटा-मोटा लगा था और दूसरी तरफ काफ़ी बारीक लगा था। और यहाँ पे ना मैंने सोचा कि विदाउट foundation ही मेकअप कर लेती हूँ, मैंने कुछ नहीं लगाया था फेस पे, तो मैंने कंटूरिंग की, foundation नहीं लगाई मैंने। तो कंटूरिंग की भी practice हो रही है, मान लो कि practice कर रही हूँ मैं उसकी भी। तो कंटूरिंग उन्होंने बोला था कि यहाँ से करते हैं, उन्होंने क्या कि एक वीडियो देखी थी, जैसे आपको पता ही है कि मैं वीडियोस देखती हूँ और साइड पे कंटूरिंग कर रही हूँ। जब मैं भी कभी प्रोफेशनल हो जाऊँगी ना, उसका मैं नेम ज़रूर बताऊँगी जिससे मैं इंस्पायर होके ये मेकअप सीख रही हूँ और जिसकी मैं वीडियोस देखती हूँ उन्हें तो वो क्रेडिट जाना ही चाहिए। कभी मैं प्रोफेशनल होंगी, मतलब <laughs> कभी बहुत अच्छा मेकअप करूँगी, अभी तो बोलना भी नहीं चाहिए ना, नाम ख़राब होगा उनका भी। तो बस यहाँ पे ब्लशर लगाते हैं जैसे। I hope जैसे भी कोई भी मेरी वीडियो देखेगा तो मुझे इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करेगा। तो प्लीज़ मुझे गेस मत करना कि मैं ऐसा कर रही हूँ वैसा कर रही हूँ, क्योंकि मैं अभी सीख रही हूँ। सीख भी किससे रही हूँ, आपसे सीख रही हूँ, जो आप मेरी वीडियो देख रहे हो उन्हीं से। तो ये देखिए ये लुक कुछ ऐसा लग रहा था। तो ना जैसे कैमरे में तो थोड़ा अच्छा लग रहा था, लेकिन रियल में ऑनेस्टली बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। तो फिर जैसे नीचे मैंने ना आईज़ में लाइनर लगा के और वो आई लाइनर वाली लाइन साथ में जोड़ दी ना, तो उससे आईज़ काफ़ी अच्छी लग रही थी। तो ऐसे कुछ ट्रिक्स होते हैं, मुझे लग रहा है जब आप practice करते हो तो आपको वो डे बाय डे पता चलते रहते हैं। तो बस मस्कारा लगा दिया। तो मैंने सोचा कि चलो लिपस्टिक भी लगा लेती हूँ, इसके बिना भी इनकम्प्लीट सा लग रहा है मुझे। वो भी बहुत ही हल्की शेड की लगा रही हूँ मैं। और इधर उधर बच्चे थे, वो पूछ रहे थे कुछ, मैं उनसे बातें भी कर रही थी।
तो बस कभी होता ना कि जब तक आप पूरा मेकअप भी फिनिश नहीं कर लेते, मेकअप अच्छा नहीं लगता। मुझे था कि चलो मैं थोड़ा कर लेती हूँ, लेकिन मैंने foundation, कंसीलर, फेस पे कुछ ऐसा नहीं यूज़ किया था। कंटूरिंग वगैरह की जैसे आपको दिख रही है बस। और लिपस्टिक भी मुझे लग रहा था ना थोड़ा शिमर सा कर लूँ, तो मैंने सोचा थोड़े से बाल भी मैं ऐसे करके देखूँ कि क्या लग रहा है। और बालों को जैसे मैंने बांध के रखा हुआ था, तो चलो मैंने सोचा कि थोड़ा ऊपर करके फिर देखती हूँ। देखिए थोड़ा सा भी ना अगर आपका हेयर स्टाइल भी अच्छा हो जाता है तो मेकअप बहुत अच्छा लगता है। तो बस I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो मैं मिलूँगी एक और वीडियो के। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। तो बस यहाँ पर ही करूँगी अपनी वीडियो का एंड। तो मिलूँगी एक और वीडियो के साथ और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है।